नमस्कार और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल TCS में। तो आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर Order By clause. Okay, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम साइन इन करते हैं, एसक्यूएल वर्कशॉप, एसक्यूएल कमांड। अब हम यहाँ पर अपना सारा काम करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें देखना क्या है कि हम किस टेबल पे काम करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम टेबल पहले हम देख लेते हैं। तो यहाँ देखो हमारी ये टेबल है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहली बात हम क्या जानते हैं, यहाँ पे Order By clause होता क्या है। तो सपोज़ यहाँ पर सैलरी है, ओके, तो सैलरी को अगर मैं Order By करूँगा तो यहाँ पे वो क्या हमें आउटपुट मिलेगी। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो 950 सबसे छोटा है, उससे छोटा 800 है। तो स-, जितने वो एक असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में ये हमें Order By कर देता है, मतलब जो सबसे छोटा है उसके बाद से उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, तो ऐसे करके हमें सब आउटपुट हमें शो करता है। तो यहाँ पे अगर मैं करता क्या हूँ, select star from employ ordered by salary. Okay, तो मैं सैलरी के थ्रू मैं सभी चीज़ को मैं ऑर्डर्ड करूँगा, ऑर्डर्ड वे में करूँगा। तो यहाँ पे ये पूरी रो Order By होगी। यहाँ पे जब मैं अगर 5000 है तो 5000 सबसे ज़्यादा इसमें सैलरी है तो वो सबसे लास्ट में जाएगा, और यहाँ पे जो किंग है तो सारे इसकी जो रो है वो सबसे लास्ट में यहाँ पे चली जाएगी। तो यहाँ पे जब मैं इसे रन करूँगा तो यहाँ देखो आप, यहाँ पे सबसे लास्ट में यहाँ किंग प्रेसिडेंट जिसकी सैलरी 5000 है। ओके, तो ये फाइव, मैं 5000 के थ्रू मैं यहाँ पे Order By कर रहा हूँ, मीन्स सैलरी के थ्रू मैं यहाँ पे Order By कर रहा हूँ। तो आप एक नेम के थ्रू भी Order By कर सकते हो, और नेम अगर एम्प्लॉय नेम के थ्रू जब आप Order By करोगे तो यहाँ पर वो एक अल्फ़ाबेट के थ्रू वो सारी चीज़ को ये करेगा, Order By करेगा। सपोज़ यहाँ मैं क्या करता हूँ, ई नेम मैं कर देता हूँ। अब मैं इसे रन करा तो यहाँ देखो सबसे पहले A B C and D name से कोई यहाँ पर नेम स्टार्ट नहीं होता, और एफ जे के एम एस, तो ऐसे करके वो सभी चीज़ को ऑर्डर्ड कर रहा है, Order By कर रहा है। ओके, तो हम ऐसे करके हम सभी को Order By कर सकते हैं। तो ये होता है यहाँ पर Order By clause. Okay, Order By clause आपको मैं फिर से बता दूं कि Order By clause वो होता है जो असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर्ड में हमें सारी वैल्यूज़, हमें सारी रो को शो करता है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे Order By के अंदर हम यहाँ असेंडिंग और डिसेंडिंग भी हम यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे सपोज़ मैं क्या करता हूँ, सिंपल वे में अगर मैं आपको समझाऊँ तो यहाँ सैलरी को मैं ले लेता हूँ, और सैलरी को मैं क्या करता हूँ, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में मैं रखता हूँ। तो सबसे पहले मैं डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर मैं रखा तो डी ई एस सी अगर आप शॉर्ट में करोगे तो ये हमें सबसे लार्ज वैल्यू सबसे फर्स्ट में हमको हमें दिखाएगा, उसके बाद से उससे स्मॉल, उससे स्मॉल और स्मॉलर वैल्यू हमें शो होती चली जाएगी। तो ये एक इस वे में हमें आउटपुट हमें प्रोवाइड कर रहा है, जिसकी सबसे फर्स्ट जो वैल्यू रहेगी, जो रो रहेगी, वो सबसे लार्ज वैल्यू रहेगी, उसके बाद से सब, उसके बाद से उससे कम वैल्यू रहेगी। तो ऐसा करके हम डिसेंडिंग वे में भी हम यहाँ पर Order By हम कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर सपोज़ मैं यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर अगर मैं करने की कोशिश करता हूँ शो करने की, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ए एस सी में यहाँ पर लिखूँगा इन शॉर्ट असेंडिंग की, और फिर मैं इसे जब मैं रन करूँगा तो यहाँ देखो हमारी जो सैलरी है वो Order By हो चुकी है और वो 800, फिर 950, उसके बाद से 1100, फिर 1250, 1250, तो ऐसे करके हमें वो सारी हमें वैल्यू हमें शो करता है। तो ये था Order By के बारे में। तो I hope आपको ये वीडियो सही लगी होगी और आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो आप इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको कहीं पर भी डाउट है तो आप उसे कमेंट, कमेंट सेक्शन में पूछें, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा उसे क्लियर करने की। Okay, bye.